यार टीआरपी के लिए कितना गिरोगे, कितना बिकोगे, कितना बिकोगे, कितना नीचे जाओगे। कोरोना एक बीमारी है, इसका कोई धर्म नहीं है। शर्म करो यार, डूब मरो यार, थू है तुम पे, थू थू थू, इतने गिरे हुए मत साबित हो यार। दम है तुम्हारा कि वो विधायक भाजपा के जो सांसद अपने जन्मदिन में भीड़ लगा रहे हैं उनका इंटरव्यू करके दिखा, असल है तो कर दिखा, दिखा, है औकात तेरी, है हिम्मत तेरी। दल्ले पत्रकार के दुम साले दो टके के। टीआरपी के लिए यार प्रेशा बन जाओ ना। मैंने एक दिन कहा था, जितनी सारी महिलाएं हीरो हीरोइन हीरोइनी सांसद बन गई हैं, उनका बढ़िया डांस देखने का मन करता है हमारा। जितनी भी एंकरें बड़ी, उनका भी हम डांस देखना चाहते हैं। थू है यार ऐसे मीडिया पे। आज कोरोना से सबको एकजुट होकर लड़ने की जरूरत है, और यहां पे भी अपनी बाजार ठुमका लगा यार, चड्ढी पहन एक तो बढ़िया सी बड़ा ठुमका लगा, टीआरपी अच्छी होगी, मैं मैं पत्रकार, मैं अच्छा एंकर, मैं बड़ा चिकना हूं, अब मैं बहुत बढ़िया गे हूं, चल चल चिकने पत्रकार, ठुमका लगा, ठुमका लगा चिकने पत्रकार। मित्रों, टीवी मीडिया जो है ना यार, टीआरपी के लिए कितना गिरोगे, कितना बिकोगे, कितना बिकोगे, कितना नीचे जाओगे। तुम्हारे घर में जब कोरोना होगा तो हिंदू मुसलमान का नाटक करोगे। अभी टीवी नाइन पे मैं अभिषेक उपाध्याय को सुन रहा था। अभिषेक उपाध्याय जालिम मुखिया जो आईएसआई से संबंधित है, कोरोना के आतंकवादी घुसा रही, इस तरीके की जो बातें हो रही है, उसको मैं सुन रहा था। मतलब दिमाग खराब हो गया। लौंडा था कल का, हमारा वक्त होता था एक जमाने में, अनिल भैया अनिल भैया करने वाले बड़े भारी साले। अरे क्या चाहते हो तुम लोग यार? कोरोना एक बीमारी है, इसका कोई धर्म नहीं है। हम अभिषेक तुमसे एक सवाल कर रहे हैं और टीवी नाइन के, आर भारत के समस्त टीवी मीडिया के रिपोर्टरों से एक बात पूछ रहे हैं, तुम जिस मोहल्ले में, जिस सोसाइटी में रहते हो, उस सोसाइटी में हर घर में रहने वालों को जानते हो? एक सवाल माननीय सुप्रीम कोर्ट को हाजिर नाजिर करके Anil Upadhyay ये बात कर रहे हैं कि टीवी के जितने भी रिपोर्टर हैं जो भौंकते हैं टीवी पर, एंकर जो डिबेट कराते हैं, बहस कराते हैं, तीखी बहस, आज कोरोना के टाइम में हम सबको एकजुटता की आवश्यकता है भयंकर। जहां पे भी जो भी गलत है वो सरकार उसके लिए काम कर रही है। टीवी मीडिया को जज बनने के अधिकार किसने दिया? किसने दिया जज बनने का अधिकार? कैसे तुम उस मतलब लाइव इंटरव्यू एक एक तरफ अखबारों में छप रहा है, क्या माहौल बनाने की जरूरत है हिंदू मुसलमान के समय कोरोना के पीरियड में? हमारे देश के प्रधानमंत्री कल आएंगे, भाषण देंगे, मुसलमानों ने, जमातियों ने, यही कर रहे हैं क्या मोदी जी भी? शर्म करो यार, डूब मरो यार, थू है तुम पे, थू थू थू, इतने गिरे हुए मत साबित हो यार, इतने गिरे हुए मत साबित हो, इतने गिरे हुए मत साबित हो। मतलब तबलीगी जमात, बहुत बढ़िया बात हमने भी कही कि यार हिंदू मुस्लिम सब, कोई भी जमात हो, कोई भी हुजूम हो, चाहे वो हिंदू, रामनवमी में हिंदुओं के जमात दिखाए गए, दम है तुम्हारा कि वो विधायक भाजपा के जो सांसद अपने जन्मदिन में भीड़ लगा रहे हैं उनका इंटरव्यू करके दिखा, असल है तो कर दिखा, दिखा, है औकात तेरी, है हिम्मत तेरी।
दल्ले पत्रकार के तुम साले दो टके के। इसीलिए गुस्सा लग रही मुझे, बहुत भीषण गुस्सा लग रही। सबका करो, सबको बराबर तोलो। एक कोई सांसद जी, एक कोई विधायक जी भाजपा के अपनी बड़ी बढ़िया सा वो वो कर रहे हैं, उनको, उनका उनका करो लाइव इंटरव्यू। आपने ऐसा कैसा किया, आपने ऐसा कैसा किया, जो है दम तुम्हारे अंदर। और एकदम डंके की चोट पे बोल रहा हूं, हर टीवी मीडिया के पत्रकार से ये पूछो कि तुमको अपने मोहल्ले में रहने वाले समस्त लोगों की जानकारी है। हमारा देश भारत हिंदू मुसलमान सिख ईसाई मिक्स रहता है। मेरे मोहल्ले में, मेरे गली में मुसलमान घोसी भी रहते हैं, तीन चार मुसलमानों के घर हैं। अगली गली में भी मुस्लिम घोसियों के घर हैं, मुस्लिम भी रहते हैं, हिंदू भी रहते हैं। ठीक सामने कंसल के सामने सरदार जी का मकान है। हमारे मोहल्ले में सरदार भी रहते हैं, तो जो निहंग का हाथ काट दिया तो निहंग का हाथ, निहंग ने, सरदार ने, सिख ने सिख का हाथ काटा ना, सिख ने सिख का हाथ काटा। चलो सिखों से बहस करो कि ये तो आतंकवादी है, पुलिस पे हमला कर दिया, हाथ काट दिया, करो है दम तुम्हारे, तुम्हारे गूदे में दम है बे। टीआरपी के लिए यार प्रेशा बन जाओ ना। मैंने एक दिन कहा था, जितनी सारी महिलाएं हीरो हीरोइन हीरोइनी सांसद बन गई हैं, उनका बढ़िया डांस देखने का मन करता है हमारा। जितनी भी एंकरें बड़ी उनका भी हम डांस देखना चाहते हैं। थू है यार ऐसे मीडिया पे। आज कोरोना से सबको एकजुट होकर लड़ने की जरूरत है, और यहां पे भी अपनी बाजार ठुमका लगा यार, चड्ढी पहन एक ठो बढ़िया सी बड़ा ठुमका लगा, टीआरपी अच्छी होगी, मैं मैं पत्रकार, मैं अच्छा एंकर, मैं बड़ा चिकना हूं, अब मैं बहुत बढ़िया गे हूं, चल चल चिकने पत्रकार, ठुमका लगा, ठुमका लगा चिकने पत्रकार। कोरोना का मान लो कोरोना, मेरी इस, बा, इस बात को बहुत ध्यान से समझ, सीबीआई, आईबी, रा, दुनिया, जो क्या नाम, ढोबाल साहब, मोदी जी, सब लोग सुने ध्यान से। एक मोहल्ले में, मेरे पवनपुरी मोहल्ले में कितने लोग रहते हैं मुझको नहीं मालूम है। कोई कोरोना को फैलाने आतंकवादी भी अगर घुसेगा तो क्या वो मुस्लिम अगर घुसेगा तो वो मुस्लिमों के बीच में फैलाएगा? हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबकी जो है, सबकी सब एक साथ रहते हैं हमारे देश में। ये बीमारी फैलाने कोई ऊपर से कोई बम फंसेगा तो जो मैंने कहा था कि देवा शरीफ की मजार पे मैंने कहा था कि आतंक का कोई धर्म नहीं होता, मीडिया से बड़ा देशद्रोही इस समय कोई नहीं है। और मीडिया वाले वास्तव में बता रहा हूं, आने वाला दिन वो आने जा रहा है कि कोरोना के पीड़ित जो ज्यादा ये फैलेगा और इस तरीके की नौटंकी करेंगे तो मीडिया के ऑफिसेज में, किसी मीडिया के ऑफिस में किसी को कोरोना हुआ ही नहीं क्या? डॉक्टर्स को हो गया, मंत्रियों के हो गया, मंत्रियों के भतीजियों को हो गया, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री को गया, लेकिन ये टी, जो टीवी मीडिया में जो सैकड़ों हजारों लोग काम करते हैं, जो स्वीपर्स होते हैं ढेर सारे, उनमें किसी को नहीं हुआ। सब छुपाया जा रहा है, सब छुपाया जा रहा है, मीडिया के कुकर्म छुपाए जाते हैं। और मीडिया जो है ना, print media, TV media, Anil Upadhyay, आओ मेरे घर आओ यार, औकात हो तो आओ मेरे घर आओ, आओ मेरे घर आओ, मैं तुमको बुला रहा हूं, इतने दिनों से चुनौतियां सबको दे रहा हूं, है क्यों नहीं दम किसी में?
जब हम मोदी के पक्ष में बोले, हिंदुओं के पक्ष में, हिंदू धर्म के लिए बोले तो हम बड़े अच्छे हैं। और आज की तारीख में यार हमें बहुत गहनता से समझा, तबलीगी जमात के कुछ लोग, तबलीगी जमात के कुछ लोग गलत साबित हो गए हुजूम लगा के। उन मौलाना साद की मैंने कोई तारीफ नहीं की, मौलाना साद की मैंने बुराई की, लेकिन अब एक नया इश्यू ढूंढा जा रहा है कि हिंदू मुसलमान का इश्यू चलता रहे। यार कोरोना के पीरियड में राजनीति और हिंदू मुसलमान की टीआरपी क्यों बना रहे हो? ये तो इससे बड़ी दलाली, कोई घटिया दलाली हो ही नहीं सकती। अभी अभी मैंने जो टीवी नाइन भारतवर्ष पे देख रहा था, आज जा रहे हैं वही शास्त्री भवन से जा, दिखाओ अपना लाइसेंस दिखाओ, तुम्हें न्यूज चैनल का मिला है कि इंटरटेनमेंट चैनल का मिला, हम देखना चाहते हैं। हम ट्राई से सवाल कर रहे हैं, टीडी सेट में एक मुकदमा डालने की सोच रहे हैं बहुत जल्दी। ऑल न्यूज चैनल्स आओ मैदान में आओ सालो, सब है सारे न्यूज चैनलों के खिलाफ मैं एक टीडी सेट में एक मुकदमा डालने की सोच रहा हूं कि ये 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 टीवी चैनल जितने भी चल रहे हैं ये देश में एकता के लिए हैं, देश में पब्लिक को सही सूचना देने के लिए है या जनता को आपस में लड़ाने के लिए है। इस विपत्ति की घड़ी में जब संपूर्ण विश्व एकजुट एक साथ खड़ा है तो हमारे देश में एकता तोड़ने वाले इन टीवी चैनलों को देशद्रोही माना जाएगा या नहीं माना जाएगा? माननीय सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस तक से मेरा यह सवाल है। डंके की चोट पे खुली सोशल मीडिया की अदालत पर मैं सत्य बोल रहा हूं। यह हद हो गई। दीपक गौर क्या 2000 करोड़ खुद सरकार उन पर खर्च कर रहा, क्यों खर्च कर रहा? क्या मतलब एक यार आज की तारीख में कोरोना का वैक्सीनेशन की बात करो तो ये हुआ वो हुआ, ये अभी अभी मैंने खबर देखी, लौंडे कल के लौंडे, मैं थोड़ी देर पहले कह रहा ये कल के लौंडे जिनको मतलब थोड़ी सी तुम लोग यार आज से 40 साल पहले क्या दुनिया थी, तुम लोगों से कोई मतलब है? कोरोना का कोई भी मान लो हमारे लखनऊ में कोई कोरोना के 10 लोग, ऐसी कोई एक टीवी चैनल एक अफवाह फैलाता है कि लखनऊ शहर में 10 लोग या 20 लोग जो हैं कोरोना फैलाने के लिए घूम रहे हैं, तो वो किसी हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई वो कहाँ किसकी दुकान में खाएंगे, किससे हाथ में, कोरोना क्या मतलब आपको लग रहा है कोई बम है, कोई गोली है? यार एक हद होती है हर चीज की। कोरोना से, कोरोना का कोई आतंकवाद से रिश्ता मत जोड़िए। चीन ने किया या हो गया वो चीन दोषी है, लेकिन अब वो जो अमेरिका ने, मैंने जो बात बहुत पहले कही थी कि बात मैं कह रहा हूं मंत्रियों के जो परिवार में हो गया तो वो किसने कर दिया? टीवी मीडिया के नाम पर, टीवी मीडिया टीआरपी के नाम पर जो इस समय भड़वागिरी कर रहा है, इससे घटिया कुछ भी नहीं है यार। पैसे के लिए कितना बिकोगे? अगर तुम्हारे परिवार वालों को जब कोरोना होगा ना तो तुम्हारा पैसा और तुम्हारी ये सारी टीआरपी, तुम्हारी सारी नौटंकी घुस जाएगी। सौगंध खा के बात कह रहा हूं, मेरे सामने माता की मूर्ति है, सौगंध खा रहा हूं, सौगंध खा के ये बात कह रहा हूं, सौगंध खा के ये बात कह रहा हूं, बहुत बुरा भुगतोगे, सुधर जाओ, नहीं मेरा ऐसा श्राप लगेगा ना तुम लोगों को, टीवी मीडिया वालों को, तुम लोगों की दशा बहुत खराब हो जाएगी, बहुत खराब हो जाएगी, बहुत खराब हो जाएगी। मतलब टीवी मीडिया के ऑफिसर में जिन बच्चियों के साथ यौन दुर्व्यवहार हुए, बहुतों के साथ छेड़छाड़ हुई, बहुतों के साथ बदतमीजी, वो खबरें कभी बाहर नहीं आ पाई हैं। हम ऐसे ऐसी बातें बता सकते हैं अखबार के दफ्तर में हमारे कूच के धर दिया जाता है।
पता नहीं यार किस दुनिया में रह रहे हो तुम लोग। सोच रहे ये बीमारी ऊपर वाले की है, ये झूठ को और ये नौटंकी को जरूर लगेगी। इस समय ये बातें करने की क्या जरूरत है? सरकार है ना, अगर कोई गलत है तो सरकार की जो एजेंसियां हैं, आईबी है, सीबीआई है, एसबीआई है, जो जितने भी नाम ले रहे हो, बीएसएफ है, सीआरपी है, इन ये सब ये सब किस लिए हैं? इन इनको वो जैसे हमने पहले कहा था कि सर्जिकल स्ट्राइक हुई पाकिस्तान पे, तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने, भक्तों ने कर दी क्या? सेना ने की, Indian army, our Indian army, मेरे देश का गौरव भारतीय सेना, वायुसेना ने की, वायुसेना के सैनिक, वो कैप्टन जो विमान उड़ाते हैं। तो अब कुदरत के कहर में भी वही बात है कि ऊपर वाले अल्लाह और ईश्वर के कहर में भी पॉलिटिक्स और टीआरपी घुसड़ते लोग हमको बहुत घटिया लग रहे हैं यार। मत करो यार, मत करो, नहीं हमारी जो है ना बहुत तगड़ी बद्दुआ लग जाएगी, स्पष्ट कह रहे हैं। हमारा मन बहुत खट्टा हुआ ये खबर देख करके। अरे दूसरी बात करो यार, कुछ ऐसे बच्चों को खोज के लाओ। तुम आज से 10 साल पहले, 15 साल पहले गली मोहल्ले के थे, आज की तारीख में बढ़ के रिपोर्टर के तुम जो बने घूम रहे हो, तो आज की तारीख में बहुत से तुम्हारे जैसे तुम्हारी उम्र के जो 10-15 साल बहुत अच्छे अच्छे काबिल वैज्ञानिक भी हैं, जो हो सकता है कोरोना का कोई टीका, कोई इलाज ढूंढ लें, कोई देसी इलाज भी ढूंढा जा सकता है। हमारे भारत के पास बहुत बड़ी संपदा है, हमारे भारत के पास ज्ञान के हैं, बहुत अच्छी चीज़ें हैं। मुझे मेरा मेरा बीपी बढ़ गया, गुस्सा आ गई है मुझे बहुत भयंकर, मुझे माफ़ करिएगा, मैं इसके लिए माफ़ी भी मांगता हूँ, मेरे मुँह से कुछ भी गलत, लेकिन एक चीज़ बता दूँ कि यार हद होती है हर चीज़ की। टीवी मीडिया इस समय देशद्रोह कर रहा है, देशद्रोह नहीं धरती द्रोह कर रहा है, इंसानियत द्रोह कर रहा है, बहुत गंदा काम कर रहा है। कुछ टीवी मीडिया, सबको नहीं कह रहा हूं, कुछ लोग बहुत गंदे साबित हो रहे हैं। मत करो यार ऐसा, कंपटीशन किससे कर रहे हो? दो चार पांच दस हजार, चार पांच हजार, सौ डेढ़ सौ दो सौ मीडिया के बस जो थोबड़े हैं ना, उन थोबड़ों में आपस में कंपटीशन कर रहे हो कि मैं तुमसे बड़ा एंकर, मैं तुमसे बड़ा रिपोर्टर करे जा रहा हूँ। इसमें भी कोरोना में भी हिंदू हिंदू मुसलमान जो कर रहे हो ना, ये हद कर रहे हो यार। कोरोना में हिंदू मुसलमान मत करो, इस क्षण हिंदू मुसलमान मत करो। मैंने आज मैंने आज मोदी जी के लिए मैंने कहा ना कि 130 करोड़ भारतीय मोदी जी आपके साथ है, बस केवल ये भ्रष्ट बिकाऊ बिके हुए दल्ले कुछ पत्रकारों को छोड़ के जो केवल मौका परस्त हैं, मौके का फायदा उठाना चाहते हैं। कितना नोट भरोगे यार, उसी नोट में तुम्हें कोरोना मिल जाएगा। तुम उस एटीएम से टीवी पत्रकारों, तुम लोग पैसा निकालोगे, कहीं से भी खर्च करोगे, तुम्हें जरूर कोरोना मिलेगा अगर इस समय तुम्हारा ईमान डगमगाया। बहुत हो गया यार, बहुत हो गया यार, बहुत हो गया। किसी की भी औकात आज से 20-25 साल पहले कुछ भी नहीं थी, आज बहुत बड़े जो है बहुत तोप बने पड़े हो। केबल टीवी की इस वजह से बने हो, हमने बनाया है तुम्हें, तुम्हारी कोई औकात नहीं थी। केबल ऑपरेटर आज काम कर रहा है, आज तुम्हारे घर में जो है ना केबल ऑपरेटर और डीटीएच ऑपरेटर मजबूत काम कर रहा है। अगर डीटीएच की छतरी हिल जाएगी तो खुद नहीं अलाइन कर पाओगे। तुम्हें चाहिए होगा एक टेक्नीशियन जो बेचारा गली मोहल्ले का लड़का होता है, उसके बारे में भी सोचो। जो सीढ़ी लगा के पोल पर जो केबल की डिब्बी में तार जोड़ रहा है ना, वो भी बेचारा तुम्हारे गली मोहल्ले का एक साधारण, उसी के दम पर हो तुम और तुम्हारी कोई औकात नहीं है, तुम्हारी कोई और औकात नहीं है, समझ जाओ इस बात को, कोई औकात नहीं है तुम्हारी। तुम हम केबल ऑपरेटरों के दम पर हो, तुम्हारी कोई खुद की कोई औकात नहीं है, नहीं है, नहीं है सालो।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।